क्या आपने कभी सोचा है फ्रेंड्स कि लौकी में दूध डाल के आप बहुत ही ज़्यादा शानदार रेसिपी बनाकर रेडी कर सकते हैं? वैसे लौकी खाना किसी को भी पसंद नहीं होता है, खास करके उसकी सब्ज़ी, लेकिन हाँ, उससे बनी हुई चीज़ें जो डिफरेंट डिफरेंट हम लोग ट्राई करते हैं ना, बहुत ही ज़्यादा शानदार बनकर रेडी होती हैं। तो देर ना करते हुए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। और आज की रेसिपी अगर पसंद आ जाए तो फ्रेंड्स लाइक कर दीजिएगा, फैमिली फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर दीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने एक लौकी लिया है, लगभग ये 500 ग्राम की लौकी है। तो यहाँ पर मेजरमेंट के लिए कुछ भी ऐसा नहीं है, थोड़ी बहुत कम या ज़्यादा ही चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रेश लौकी अगर होगी तो बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि उससे हमारी रेसिपी बहुत ही ज़्यादा शानदार बनेगी। ये रेसिपी आपने अभी तक नहीं देखी होगी, इतनी झटपट से, मतलब कि आज हम इसे कुकर में बनाएंगे और इतनी झटपट से बनकर रेडी होगी और टेस्ट का तो कोई जवाब ही नहीं, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा गजब की बनने वाली है। जब हम लोग छोटे थे तो उस लौकी तो बिल्कुल ही नहीं खाते थे, मतलब मेरा छोटा भाई है वो तो बिल्कुल भी नहीं पसंद करता था। तो उसमें क्या होता था, मम्मी पापा को डांट के उसे खिलाना पड़ता था कि हरी सब्जी है और खाना बहुत ज़रूरी है, इस तरीके से खिलाई जाती थी। तो अभी तो बहुत सारे ऑप्शंस हो गए हैं, नए नए तरीके से हम लौकी को भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए बातों ही बातों में लौकी छिलकर रेडी हो गई है। अब इसे हम इस तरीके से पीसेस में कट कर लेंगे। और हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर ध्यान देने वाली बात एक और है कि अगर आपकी लौकी हार्ड है अंदर से तभी उससे भी बन जाएगा, लेकिन जो बीज होते हैं वो आपको निकालने होंगे। तो ये लौकी का क्या साइज़ छोटा था तो इसमें हार्ड बीज नहीं थे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो थोड़े से हार्ड हैं, जैसे कि पीछे वाले भाग जो लौकी का था उसमें थोड़ा सा हार्ड बीज है, तो मैं इसको इस तरीके से निकाल दूँगी। तो अगर आपके उसमें लौकी में बीज हैं तो उनको ज़रूर निकाल दीजिएगा ध्यान से, नहीं तो हमारी पूरी की पूरी मेहनत और रेसिपी ख़राब हो जाएगी। मैं यहाँ पर वीडियो को ज़्यादा स्किप नहीं कर रही हूँ, स्टेप बाय स्टेप दिखा रही हूँ, जिससे कि आप इसे जब कभी ट्राई करें ना तो बस वैसी ही शानदार रेसिपी आप भी घर पर बना सकें। और जब भी आप लोग बनाइएगा ना फ्रेंड्स तो कमेंट सेक्शन में मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग बहुत प्यारे प्यारे से कमेंट्स करते हैं और ये बताते हैं कि आपने मेरी रेसिपी को ट्राई किया और घर पर वैसी ही बनी, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पर देखिए लौकी को मैंने अच्छे से धुल लिया है काटने के बाद, और अभी भी आप देख सकते होंगे जो थाली है मेरी, इसमें पानी भी है। इससे क्या होगा, लौकी काली नहीं पड़ेगी। अब हमें एक कुकर लेना है और आज की रेसिपी हम कुकर में ही बनाने वाले हैं। तो मैंने इसे रख दिया है गैस के ऊपर और थोड़ा सा गर्म किया है। इसके अंदर ऐड कर देंगे दो चम्मच देसी घी। तो इस रेसिपी को हम आज देसी घी में ही बनाने वाले हैं। और घी जैसे ही अच्छे से गर्म हो जाए, मेल्ट हो जाए, तो हमें लौकी को इसमें ट्रांसफ़र कर देना है। गैस का फ्लेम यहाँ पर बिल्कुल से स्लो रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर लौकी ट्रांसफ़र कर रहे हैं ना, नहीं तो फिर क्या होगा, वो जलना स्टार्ट हो जाएगी। तो स्लो फ्लेम पर ही आप इस तरीके से लौकी को पूरा का पूरा इसमें ऐड कर दीजिएगा। वैसे ये प्रोसेस आप कढ़ाई में भी कर सकते हैं, लेकिन कुकर में करने में क्या होगा, ये जल्दी से कुक हो जाएगा। और बस घी के साथ में थोड़ी देर हमें लौकी को अच्छे से भूनना है।
लगभग एक से दो मिनट के लिए भूनेंगे तो आप जब देखेंगे कि लौकी भून रही है ना तो इसका हल्का हल्का कलर चेंज होना स्टार्ट हो गया, मतलब बहुत ही प्यारा सा ग्रीन ग्रीन कलर आना स्टार्ट हो जाएगा। लौकी को भी कई जगह अलग-अलग नाम से बोला जाता है। जैसे मैं कर्नाटका में रहती हूँ ना तो यहाँ पे सोरेकाई बोलते हैं आई थिंक। वैसे मुझे ज़्यादा कन्नड़ा नहीं आती है, लेकिन इतना है कि सब्जियों के नाम बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट हैं। तो आपके यहाँ क्या बोलते हैं आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर लौकी को पकने के लिए मैंने आधा कप के लगभग पानी डाल दिया है। वैसे लौकी में तो अपना पानी होता है, लेकिन इसे हमें सॉफ्ट करना है, पकाना है, इसके लिए यहाँ पर पानी डालना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। गैस का फ्लेम यहाँ पर मीडियम कर लिया है और मीडियम फ्लेम पर हमें लौकी को कुक करना है। तो लिड लगाकर इसमें पाँच विसल आने देंगे और साइड में हम छोटी सी तैयारी कर लेते हैं। तो एक कढ़ाई को गैस पर रख दिया है और यहाँ पर दो कप हमें दूध ले लेना है। तो पहले से बॉयल्ड दूध है लेकिन रूम टेम्परेचर पर है। तो यहाँ पर दो कप दूध हमें इसमें डाल देना है। यहाँ पर जो दूध मैं यूज़ कर रही हूँ फुल फैट क्रीम मिल्क है, जिससे कि ये दूध गाढ़ा है। अगर आपका दूध पतला है तो आप उसमें एक या दो चम्मच मलाई ऐड कर दीजिएगा, तो बस आपका काम हो जाएगा। मतलब ऐसा नहीं कि गाढ़ा ही दूध की यहाँ पे ज़रूरत है, पतले दूध से भी आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो बीच-बीच में दूध को इस तरीके से चला दीजिएगा और इसमें बॉयल आने दीजिएगा। तो गैस का फ्लेम मीडियम करके फटाफट से इसमें बॉयल लेके आते हैं और इसे हमें जितना दूध है इसकी क्वांटिटी का हाफ करना है। तो पका पका के थोड़ा सा इसे गाढ़ा कर लेंगे। और इधर देखिए साइड में जो हमारी लौकी है इसमें भी विज़ल आ चुकी हैं और अच्छे से ये देखिए गल गया है। तो एक पोटैटो मैशर की हेल्प से आप इस तरीके से इसको मैश कर लीजिएगा। इस रेसिपी को बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है क्योंकि साथ ही साथ हम दोनों काम कर लेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं लौकी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है, जिसकी वजह से मैशर से अच्छे से मैश हो रही है। लौकी को अच्छे से मैश करने के बाद आप देखेंगे इसमें पानी की क्वांटिटी ज़्यादा दिख रही है और हमें अपनी रेसिपी में पानी नहीं चाहिए। तो गैस का फ्लेम हाई कर दीजिएगा और फटाफट से इसको गाढ़ा कर लीजिएगा। तो इसमें आपको एक मिनट भी नहीं लगेगा, ये एकदम से ठीक हो जाती है। ये देखिए लौकी अच्छे से सूख गई है। बस इसी तरीके का हमें इसका टेक्सचर चाहिए। और इतनी देर में उधर साइड में दूध भी अच्छे से गाढ़ा हो चुका है। तो ये देखिए दूध अपनी क्वांटिटी का जस्ट आधा बचा हुआ है और कितना बढ़िया सा थिक सा हो गया है। इसी तरीके का इसका भी टेक्सचर चाहिए। तो जो लौकी को हमने मैश करके रखा है ना, पूरा का पूरा इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। अब हमें दूध के साथ में लौकी को पकाना है। कई बार क्या होता है हमारे पास समय नहीं होता है और कुछ हमें स्पेशल अगर बनाना है तो इस तरीके से झटपट से आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। और सबसे अच्छी बात है इसे आप व्रत में भी इंजॉय कर सकते हैं या कभी कोई आ रहे हैं गेस्ट तब भी आप इसे बनाकर रेडी कर सकते हैं, बच्चों के लिए बना सकते हैं। हेल्दी के साथ साथ ये टेस्टी भी बहुत ज़्यादा लगता है। तो यहाँ पर देखिए लौकी और दूध अच्छे से मिक्स हो गया है, गाढ़ा हो गया है। बस कुछ इसी तरीके की कंसिस्टेंसी चाहिए हमें।
लौकी का नाम सुनते ही सबको लगता है कि ग्रीन कलर का होगा, लेकिन वो उसका कलर ही चेंज हो जाता है पकने के बाद। तो इसको थोड़ा सा ग्रीन कलर देते हैं जिससे कि लुक वाइज देखने में अच्छा लगे। तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पर फूड कलर ऐड कर दिया है ग्रीन कलर। तो ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, लेकिन देखने में लुक वाइज अच्छा लगेगा इसलिए थोड़ा सा ही डाला है। और ये देखिए इसमें बढ़िया सा कलर आ गया है, तो ग्रीनिश लगेगी देखने में, जो चीज़ अच्छी लगती है खाने में भी अच्छी लगती है ना। लेकिन ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं ऐड करना है तो मत ऐड करिएगा। अच्छे से इसको हमें पका लेना है। और ये देखिए जैसे जैसे ये कलर मिक्स हो रहा है ना तो और मतलब ब्राइट सा हो रहा है देखने में ना, कितना प्यारा सा कलर आने लगा है इसका। मार्केट में जब कभी लौकी की कोई भी चीज़ लेते हैं ना तो बढ़िया सा ग्रीन कलर होता है, तभी जाके हम लोग अट्रैक्ट होते हैं कि चलो लौकी का है। तो यहाँ पर बस वही कलर मैंने भी ऐड कर दिया है। अब यहाँ पर ऐड कर देते हैं चीनी, क्योंकि अभी तक हमने अपनी रेसिपी में चीनी तो ऐड ही नहीं की है और बिना चीनी का तो आप समझ सकते हैं बिल्कुल फीकी लगेगी। तो यहाँ पर ऐड कर दिया मैंने आधा कप के लगभग चीनी। अगर आपको मीठा थोड़ा ज़्यादा पसंद है तो आप थोड़ी सी ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे और आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, चीनी मैंने बिल्कुल से लास्ट में ऐड की है। इसका एक रीज़न होता है कि अगर आप इसे लास्ट में ऐड करेंगे तो आपका जो भी मतलब रेसिपी बन रही है, मिठाई जो भी बना रहे हैं, वो एकदम से जूसी रहेगी, शाइनी रहेगी और कम घी का यूज़ करना होगा आपको। छोटे-छोटे टिप्स हैं जो कि आप फॉलो करके इस रेसिपी को बहुत ही ज़्यादा शानदार बना सकते हैं। तो जब कभी आप हलवा बनाना है या कोई मिठाई जैसे बर्फ़ी बनाते हैं तो चीनी को लास्ट में ऐड करिएगा। उससे क्या होता है कि आपको बिल्कुल सॉफ्ट मॉइस्ट जो भी चीज़ बनाएंगे वो बना रहेगा। चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है। अब यहाँ पर हमने ले लिया दो चम्मच देसी घी, एक तड़के पैन में रखा है और अच्छे से इसको गर्म करेंगे। बहुत ज़्यादा गर्म मत करिएगा, नहीं तो हम इसमें जो ड्राई फ्रूट्स डाल रहे हैं ना ये जल जाएंगे। तो हल्की हल्की आंच में इसे हमें थोड़ा सा भून लेना है। इससे क्या होगा, ड्राई फ्रूट्स में क्रंच अच्छा आ जाएगा और जो ये घी है ना, हमें इस घी का यूज़ करना है अपने हलवे में। तो मैं यहाँ पर हलवा बनाने वाली हूँ, बर्फ़ी नहीं बनाऊँगी फ्रेंड्स। आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं lauki ki burfi बनाने जा रही हूँ, नहीं फ्रेंड्स, आज मैं इसे डिफरेंट स्टाइल से बिल्कुल से lauki ka halwa बनाया है और आप सभी को पसंद ज़रूर आ रहा होगा। तो यहाँ पर जैसे ही ड्राई फ्रूट्स हमारे रोस्ट हो जाएंगे, यहाँ पर मैंने काजू लिया, बादाम ली, किशमिश ली, अपनी पसंद के आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड कर सकते हैं। और बस इसको पूरा का पूरा घी के साथ में इसी में ट्रांसफ़र कर देना है। वैसे घी की क्वांटिटी अपने हिसाब से आप कम भी कर सकते हैं, लेकिन जब हलवा जैसे गाजर का हलवा हुआ या सूजी का हलवा हुआ या आटे का हलवा हुआ, जब तक उसके ऊपर से घी नहीं दिखता ना तो मज़ा नहीं आता है। तो अपनी चॉइस से आप घी की क्वांटिटी को कम भी कर सकते हैं। और अच्छे से यहाँ पर डालकर हमने इसको मिक्स कर दिया है। फ्लेवर के लिए अगर आप ऐड करना चाहते हैं तो इलायची पाउडर ऐड कर सकते हैं, या अगर आप स्किप करना चाहते हैं तो बिना किसी चीज़ के आप ऐसे ही इसे सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सा कलर आ गया है। मैंने चार पांच हरी इलायची को क्रशर में डाल के अच्छे से क्रश कर लिया है और उसके बाद इसमें ऐड कर दिया है। बहुत ही ज़्यादा शानदार ये रेसिपी बनकर रेडी होगी। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिएगा मेरे कहने पर। और इसमें आपको लौकी को ना कद्दूकस करना है, ना ही घंटों की मेहनत है, कुकर में डालना है और बस फटाफट से इसे बना लेना है। उम्मीद करती हूँ आज की ये रेसिपी आप सभी को पसंद ज़रूर आई होगी। पसंद आई है फ्रेंड्स तो एक लाइक ज़रूर करिएगा। आप लोग एक लाइक करते हैं तो मेरी मेहनत सफल हो जाती है। हो सकता है वीडियो आपको थोड़ी सी बड़ी लग रही हो, लेकिन आप जब इसे घर पर ट्राई करेंगे आपको यकीन मानिए ज़्यादा समय नहीं लगेगा। और यहाँ पर देखिए हमारा हलवा बनकर रेडी है। मैं इसे सर्विंग डिश पे सर्व कर रही हूँ और इसका टेक्सचर देखिए कितना जूसी है, एकदम से मॉइस्ट। खाने में बस जिसे भी खिलाएंगे बस आपकी तारीफ़ करते हुए नहीं थकेंगे। अब मैं यहाँ पर आप सभी से एक प्यारी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आज की रेसिपी में कुछ भी पार्ट आपको नया और यूनिक लगा है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। इसी तरह की आसान और यूनिक रेसिपी देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा, जिससे कि आगे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप सभी को फटाफट से मिल जाए। आप लोग इस हलवे को बनाइए, इंजॉय करिए। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care.